हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। छियासठवीं बीपीएससी को ध्यान में रखकर बिहार लोक सेवा के द्वारा पीटी के जितने सारे क्वेश्चन हैं उसका रिवीजन करवाया जा रहा है, ताकि आप लोग का कोई क्वेश्चन ना छूटे और एक आइडिया लग सके कि पीटी में कैसा क्वेश्चन आयोग द्वारा पूछा जाता है। तो चलिए हम लोग देखते हैं पैंसठवीं बीपीएससी में कैसा क्वेश्चन आया था, उसके हम लोग देखते हैं। हम लोग देखते हैं पैंसठवीं बीपीएससी का एग्जाम पंद्रह दस दो हज़ार उन्नीस को हुआ था और देखते हैं कौन से विषय में कितने क्वेश्चन आए थे। तो ये है इतिहास में छब्बीस क्वेश्चन, भूगोल में बारह क्वेश्चन, राज व्यवस्था में नौ, अर्थव्यवस्था में आठ, सामाजिक विज्ञान में तीस, गणित में दस, बिहार विशेष में उनतीस, समसामयिकी में छब्बीस, कुल एक सौ पचास क्वेश्चन आते हैं। आइए इसके अंतर्गत हम लोग इतिहास के क्वेश्चन को देखते हैं, प्राचीन इतिहास के। तो पहला क्वेश्चन है, अपने शिलालेखों में अशोक सामान्यतः किस नाम से जाने जाते हैं? तो ये प्रियदर्शी नाम से जाने जाते हैं। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। सम्राट अशोक का पूरा नाम देवा नाम प्रिय अशोक मौर्य था, जिसका तात्पर्य है देवताओं का प्रिय। अशोक ने अपने जीवन काल में विभिन्न अभिलेख खुदवाए, जिसमें कर्नाटक के रायचूर जिले में स्थित मास्की अभिलेख भी महत्वपूर्ण है। मास्की अभिलेख से ही अशोक का नाम देव नाम प्रिय और प्रियदर्शी नाम के विषय की जानकारी प्राप्त होती है। अशोक का शासनकाल दो सौ उनहत्तर ईस्वी से दो सौ बत्तीस ईसा पूर्व था। काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, इनमें से कौन गुप्त काल में औषधि के क्षेत्र में अपने कार्य के लिए जाने जाते हैं? तो इसका आंसर होगा सुश्रुत, यानी कि पहला ऑप्शन। इसका एक्सप्लेनेशन देखा जाए तो गुप्त काल में चिकित्सा के क्षेत्र में दो महत्वपूर्ण नाम थे, चरक व सुश्रुत। सुश्रुत छह सौ ईसा पूर्व में भारत के पहले चिकित्सक थे। इनकी पुस्तक सुश्रुत संहिता संस्कृत में लिखित चिकित्सा की महत्वपूर्ण ग्रंथ है। यह आयुर्वेद व शल्य चिकित्सा का प्राचीन संस्कृत ग्रंथ है। सुश्रुत त्वचारोपण रोग सॉरी सुश्रुत त्वचारोपण तंत्र, प्लास्टिक सर्जरी तथा मोतियाबिंद के भी विशेषज्ञ थे। उनको शल्य चिकित्सा का जनक कहा जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ध्यान रखेंगे। अब हम लोग तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से प्राचीन भारत की कौन सी लिपि दाहिने से बाएं लिखी जाती थी? तो ये खरोष्ठी लिपि लिखी जाती थी। इसका उत्तर देखते हैं। सिंधु घाटी की चित्रलिपि को छोड़कर इसे ध्यान देखेंगे, सिंधु घाटी की चित्र की लिपि को छोड़ के। खरोष्ठी भारत के दो प्राचीनतम लिपियों में से एक है। एक दाएँ से बाईं ओर लिखी जाती थी। सम्राट अशोक व शाहबाज गढ़ी और मनसेहरा अभिलेख खरोष्ठी लिपि में ही लिखवाए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार के लिए उपयोग किया जाता था? तो ये किया जाता था ताम्रलिपि। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। ताम्रलिपि बंदरगाह गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार के लिए उपयोग किया जाता था। ताम्रलिपि बंगाल की खाड़ी में स्थित एक प्राचीन नगर है, जिसका प्रयोग मौर्य साम्राज्य के समय ही दक्षिण एशिया तथा दक्षिण पूर्व एशिया के मध्य व्यापार के लिए किया जाता था। अब हम लोग मध्यकालीन भारत के क्वेश्चन देखेंगे। मुगल चित्रकला किसके नेतृत्व में अपने शीर्ष बिंदु पर थी? तो इसका आंसर होगा जहांगीर। जहांगीर का काल मुगल चित्रकला के चरमोत्कर्ष का काल था। जहांगीर ने हेरात के प्रसिद्ध चित्रकार अकारिजा के नेतृत्व में आगरा में एक चित्रणशाला की स्थापना की। जहांगीर ने छवि चित्रकारी, प्राकृतिक दृश्यों एवं व्यक्तियों के जीवन से संबंधित चित्रों के चित्रण की परंपरा प्रारंभ की। जहांगीर के काल के प्रमुख चित्रकार फारूक बेग, बिशन दास, उस्ताद मंसूर, दौलत मनोहर तथा अबुल हसन थे। जहांगीर स्वयं भी एक अच्छा चित्रकार था। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ध्यान रखेंगे। अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्यकालीन भारत में मनसबदारी व्यवस्था क्यों लागू की गई थी? तो इसका हो जाएगा डी ऑप्शन, स्वच्छ प्रशासन सुनिश्चित करने के लिए। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। मुगल साम्राज्य के अंतर्गत मनसबदारी प्रणाली की औपचारिक रूप से शुरुआत अकबर ने की थी। बहुत इंपॉर्टेंट है। इस प्रणाली ने मुगल साम्राज्य का मजबूत आधार प्रदान किया। मुगल साम्राज्य की प्रशासनिक व्यवस्था के अंतर्गत मनसबदार का सीधा अर्थ एक रैंक अथवा एक पद से लगाया जाता था। मुगल प्रशासनिक व्यवस्था के अंतर्गत मनसब मनसबदार के ओहदे के इंगित करता था। मनसबदारी प्रणाली वस्तुतः एशियाई उत्पत्ति से संबंध रखती थी, जिसे सर्वप्रथम उत्तरी भारत में बाबर ने लागू किया था। इस प्रकार मध्यकालीन भारत में मनसबदारी सैनिकों की सुगमता से भर्ती से संबंधित है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं अष्ट प्रधान का गठन किसने किया था? तो ये किया था अशोक ने किया था। इसका एक्सप्लेनेशन हम लोग देखते हैं। प्रशासक में शिवाजी की सहायता एवं परामर्श के लिए आठ मंत्रियों का एक परिषद थी, जिसे अष्ट प्रधान परिषद कहा जाता, जिसे शिवाजी द्वारा नियुक्त किया गया था। इस परिषद अपने कार्यों के लिए शिवाजी के प्रति उत्तरदायी था। मंत्रियों में परामर्श देने के लिए शिवाजी बाध्य नहीं थे। शिवाजी किसी भी मंत्री पद को अनुवांशिक नहीं होने दिया।
अब हम लोग देखते हैं अष्ट प्रधान में निम्नलिखित अधिकारी शामिल थे। तो पहला पेशवा, संपूर्ण साम्राज्य का देखभाल, अमर्त्य अर्थमंत्री, वाकसयानवीस दरबारी लेखक, सुमंत विदेश मंत्री, सचिव चिटनीस पत्राचार विभाग, सेनापति सेना का प्रमुख, न्यायाधीश दीवानी व फौजदारी न्याय, पंडित राव धार्मिक सलाहकार। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, दिल्ली के किन सुल्तान ने सबसे ज़्यादा नहरों का निर्माण किया था? तो ये किया था फिरोज शाह तुगलक ने। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। फिरोज शाह तुगलक दिल्ली संतलन सल्तनत ने में तुगलक वंश का शासक था। वह मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु के बाद गद्दी पर बैठा। उसने सिंचाई व्यवस्था के सुधार के लिए अनेक नहरों व तालाब का निर्माण करवाया तथा हक ए सर्व नामक सिंचाई कर भी लगाया, जो कि सिंचित भूमि की कुल उपज का एक चौथाई था। सिंचाई की सुविधा के लिए उसमें पाँच बड़ी नहरों का निर्माण करवाया। जिस देखते हैं, पहली नहर 150 किलोमीटर लंबी थी, जो यमुना नदी का पानी हिसार से ले जाती थी। दूसरा है सतलज से घाघरा तक, तीसरी है सिरमौर की पहाड़ियों से झांसी तक, चौथा घाघरा से फिरोजाबाद, पांचवा यमुना नदी से फिरोजाबाद तक। अब हम लोग आधुनिक भारत के जो भी क्वेश्चन है उसे देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन इसमें है, बंगाल की खाड़ी में समुद्री डकैती हेतु हुगली का उपयोग कौन करता था? तो ये पुर्तगाली करता था। इसका एक्सप्लेनेशन देखिए, बंगाल की खाड़ी में समुद्री डकैती हेतु हुगली का प्रयोग पुर्तगाली करते थे। भारत में आने वाली कंपनी, भारत में आने वाली कंपनियों के क्रम में सबसे पहले पुर्तगाली चौदह सौ अंठानवे में भारत आए थे। पुर्तगाली में पहली फैक्ट्री कोचिन में बनाई। आगे शांत जल नीति और सुदृढ़ नौसैनिक क्षमता के माध्यम से पुर्तगीज ने भारत के व्यापार को नियंत्रित करना प्रारंभ कर दिया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, ठगों का उन्मूलन किसके नेतृत्व में हुआ था? तो ये हुआ था कैप्टन स्लीमैन। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। मेजर जनरल स्लीमैन एक ब्रिटिश सैनिक व प्रशासनिक प्रशासनिक अधिकारी था जिसने 1830 में ठगों का उन्मूलन किया। उस समय भारत का governor general Lord William Bentinck था। बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, अफगानिस्तान के प्रति आक्रामक नीति किस वायसराय ने अपनाई थी? तो ये था लॉर्ड लिटन। लॉर्ड लिटन था।
इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। वर्ष 1876 में लॉर्ड लिटन भारत का गवर्नर जनरल बनकर आया। उसने अफ़गानिस्तान के अमीर शेर अली से संधि करने का प्रयास किया। संधि प्रयास की विफलता के बाद लॉर्ड लिटन ने अफ़गानिस्तान के विरुद्ध आक्रामक नीति का अनुसरण किया। फलस्वरूप दूसरा आंग्ल अफगान युद्ध 1878 से 1880 में हुआ। युद्ध की समाप्ति गंडमक की संधि के साथ हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है 1930 में महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन कहाँ से प्रारंभ किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा साबरमती से, डी ऑप्शन। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। गांधी जी की ग्यारह सूत्री मांगों पर किसी प्रकार का ध्यान ब्रिटिश सरकार ने नहीं दिया। फलतः चौदह फरवरी 1930 को साबरमती में कांग्रेस की एक बैठक में गांधी जी के नेतृत्व में सबने अवज्ञा आंदोलन चलाने का निश्चय किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, साराबंदी आंदोलन 1922 में किसके नेतृत्व में प्रारंभ हुआ था? तो ये सरदार वल्लभ भाई पटेल। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। साराबंदी आंदोलन का प्रारंभ 1922 ईस्वी में सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में हुआ था। इस आंदोलन में किसानों ने कर न देने का निर्णय लिया। सरदार वल्लभ भाई पटेल भारतीय वकील, राजनीतिक कार्यकर्ता तथा भारत के पहले उप प्रधानमंत्री व भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नेता थे। उन्हें भारत का लौह पुरुष भी कहा जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, भारत के विभाजन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष था तो कौन था? जे बी कृपलानी। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। जीवत राम भगवान दास कृपाली को आचार्य कृपाली के नाम से जाना जाता है। वह भारतीय शिक्षक, समाजवादी कार्यकर्ता तथा आज़ादी से पहले व बाद के भारत के महत्वपूर्ण नेता थे। उन्होंने प्रजा समाजवादी पार्टी की स्थापना की थी। बहुत इंपॉर्टेंट है। वह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1934 में महासचिव बने। नवंबर 1946 में वह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने और भारत के विभाजन के समय भी वह कांग्रेस के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो ये थे ए ओ ह्यूम। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कितने बार एग्ज़ाम में रिपीट हो चुका है। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक ए ह्यूम थे। वे अवकाश प्राप्त अंग्रेज़ अधिकारी थे। कांग्रेस की स्थापना ए ह्यूम द्वारा अठारह सौ पचासी ईस्वी में की गई। इसका पहला अधिवेशन 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी में को बम्बई स्थित गोकुल दास तेजपाल संस्कृत विद्यालय में आयोजित किया गया। इस अधिवेशन में कुल बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अधिवेशन की अध्यक्षता व्योमेश चंद्र बनर्जी, डब्ल्यू सी बनर्जी ने की थी तथा इसके प्रथम महासचिव ए ह्यूम थे। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, किसने कहा था? तो ये कहा था बाल गंगाधर तिलक ने।
इसका उत्तर देखते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में 1916 में बाल गंगाधर तिलक ने कहा था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर ही रहूँगा। इस अधिवेशन में गर्म विचारधारा के नेताओं की कांग्रेस ने पुनः वापसी की तथा तिलक एवं एनी बेसेंट के प्रयासों से कांग्रेस व मुस्लिम लीग के बीच समझौता हुआ था। यह समझौता लखनऊ समझौता के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड उपाधि किस कारण त्याग दी थी? तो ये त्याग दी थी जलियांवाला हत्याकांड के कारण। इसका एक्सप्लेनेशन हम लोग देखते हैं। तेरह अप्रैल 1919 को घटित जलियांवाला बाग हत्याकांड की हृदय विदारक घटना के बाद रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि को त्याग दिया। टैगोर ने कहा, अब समय आ गया है जब सम्मान के तगमे अपमान में बेतुके संदर्भ में हमारे कलंक को सुस्पष्ट कर देते हैं। जहाँ तक मेरा प्रश्न, मैं सभी विशेष उपाधियों से रहित होकर अपने देशवासियों के साथ खड़ा होना चाहता हूँ। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की थी? तो ये गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी। इसका उत्तर देखते हैं। वर्ष 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले द्वारा Bharat Sevak Samaj servant of India society की स्थापना की गई थी। गोपाल कृष्ण गोखले भारत के प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी, समाज सेवी तथा समाज सुधारक थे। महादेव गोविंद रानाडे उनके राजनीतिक गुरु थे। वित्तीय मामलों पर उनकी अद्वितीय समझ के कारण उन्हें भारत का ग्लेडस्टोन कहा जाता है। वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नरमपंथी नेता थे। महात्मा गांधी जी गोपाल कृष्ण गोखले को अपना राजनीतिक गुरु मानते थे। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, काकोरी ट्रेन डकैती कांड में किन क्रांतिकारियों को फांसी की सजा दी गई थी? तो यह होगा राम प्रसाद बिस्मिल और अशफाकुल्ला को। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के सदस्यों द्वारा 9 अगस्त 1925 को उत्तर रेलवे के लखनऊ सहारनपुर रेलवे के काकोरी नामक स्थान पर आठ down Saharanpur Lucknow passenger train की सरकारी खजाना लूटा गया। काकोरी कांड उनतीस क्रांतिकारियों को गिरफ्तार कर लिया, जिसमें राज जिसमें राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खां, अशफाकुल्ला, रोशन लाल व राजेंद्र लाहिड़ी को फांसी हुई, जबकि चंद्रशेखर आजाद बच निकले। काकोरी कांड के मुकदमे की पैरवी के लिए सरकार की ओर से जगत नारायण मुल्ला को नियुक्त किया गया तथा अभियुक्तों की ओर से सरकार ने लक्ष्मी नारायण मिश्र, केसी दत्त और जयप्रकाश मिश्र को नियुक्त किया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी? तो ये की ये की थी ज्योतिबा फुले ने इसका की थी। अब इसका हम लोग उत्तर देखते हैं। अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में सत्यशोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फुले ने की थी। इनका जन्म अठारह सौ सत्ताईस ईस्वी में एक माली के घर में हुआ था। इन्होंने ब्राह्मणों के विरुद्ध शक्तिशाली आंदोलन का संचालन किया। इन्होंने अपनी पुस्तक गुलामगिरी एवं संगठन सत्यशोधक समाज के द्वारा पाखंडी ब्राह्मणों एवं अवसरवादी धर्म ग्रंथों के निम्न जातियों की रक्षा की आवश्यकता पर बल दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो ये थी श्रीमती एनी बेसेंट। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष श्रीमती एनी बेसेंट थी। श्रीमती एनी बेसेंट ने कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन 1917 की अध्यक्षता की थी, जबकि पहली भारतीय अध्यक्ष श्रीमती सरोजिनी नायडू थी, जिन्होंने 1925 में 25 ईस्वी के कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। ध्यान रखेंगे, जब भारतीय रहेगा तो श्रीमती सरोजिनी नायडू, सिर्फ रहेगा कांग्रेस कांग्रेस अधिवेशन की पहली महिला तो यहाँ एनी बेसेंट होगा। हमेशा स्टूडेंट को यहाँ कंफ्यूजन हो जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन के सत्याग्रही कौन थे? तो ये थे विनोबा भावे। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। व्यक्तिगत सत्याग्रह राष्ट्रपिता महात्मा गांधी द्वारा सन 1940 में प्रारंभ किया गया था। इस सत्याग्रह की सबसे बड़ी बात यह थी कि इसमें महात्मा गांधी द्वारा चुना गया सत्याग्रही पूर्व निर्धारित निर्धारित स्थान पर जाकर भाषण व अपनी गिरफ्तारी देता था। 11 अक्टूबर 1940 को गांधी जी द्वारा व्यक्तिगत सत्याग्रह के तौर पर प्रथम सत्याग्रही के रूप में विनोबा भावे को चुना गया, जिन्हें इक्कीस अक्टूबर 1940 को ब्रिटिश सरकार द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, लंदन में इंडिया हाउस के संस्थापक कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा श्यामजी कृष्ण वर्मा। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। इंडिया हाउस 1905 से 1910 के दौरान लंदन में स्थित एक अनौपचारिक भारतीय राष्ट्रवादी संस्था थी। इनकी स्थापना ब्रिटेन के भारतीय छात्रों में राष्ट्रवादी विचारों का प्रसार करने के लिए श्यामजी कृष्ण वर्मा द्वारा की गई थी। श्यामजी वर्मा ने लॉर्ड कर्जन के अत्याचार पूर्ण गतिविधियों के विरुद्ध लंदन में एक मासिक पत्र दी इंडियन सोशलिस्ट सोशियोलॉजिस्ट निकाली, जिसे जिनेवा से प्रकाशित किया गया। क्रांतिकारी शहीद मदन लाल ढींगरा उनके प्रिय शिष्यों में से एक थे। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं वह प्रथा जिसके तहत किसान स्वयं भूमि का मालिक होता था और सरकार को भू राजस्व के भुगतान के लिए जिम्मेदार माना जाता था, वह कौन सा था? तो वह रैयतवारी प्रथा।
रैयतवारी व्यवस्था के तहत किसान स्वयं भूमि का मालिक होता था और सरकार भू राजस्व के भुगतान के लिए जिम्मेदार होता था। यह व्यवस्था प्रारंभ सत्रह सौ बिरानवे में कर्नल रीड के द्वारा बारामहल ज़िले में पहली बार लागू की गई। काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। मुनरो इसका कट्टर समर्थक था। आगे 1820 में भू राजस्व को सुचारू रूप से व्यवस्थित करने के लिए मुनरो ने रैयतवारी व्यवस्था को लागू कर दिया। यह व्यवस्था मद्रास, बम्बई, पूर्वी बंगाल, असम और कुर्ग में लागू की गई। इसे लगभग इक्यावन प्रतिशत भूभाग पर लागू किया गया। इसकी विशेषता हम लोग देखते हैं। सरकार व किसानों के बीच कोई बिचौलिया वर्ग नहीं था। दूसरा, भूमि का स्वामित्व किसानों को दिया गया, जिसमें वे अपनी भूमि का विक्रय कर सकते थे। तीसरा है, लगान अदायगी न होने पर भूमि जब्त की जा सकती थी। चौथा, किसानों को अपनी उपज का एक बटा दो भाग राजस्व के रूप में देना पड़ता था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, इंडिया फॉर इंडियंस किताब किसने लिखी थी? तो यह लिखा था सी आर दास ने। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। इंडिया फॉर इंडियंस किताब के लेखक सी आर दास चितरंजन दास है। चितरंजन दास एक महान स्वतंत्रता सेनानी, राजनीतिक वकील एवं पत्रकार थे। उनको सम्मान पूर्वक देशबंधु कहा जाता था। स्वाधीनता आंदोलन के दौरान उन्होंने अलीपुर षड्यंत्र केस के अभियुक्त अरविंद घोष के बचाव भी किया था। असहयोग आंदोलन के समय चितरंजन दास ने वकालत छोड़ दी। कांग्रेस के परिषद में प्रवेश कर, प्रवेश को इनकार करने पर 1923 में चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने मिलकर स्वराज दल का गठन किया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, देशेर कथा पुस्तक किसने लिखी थी? तो ये लिखी थी सखाराम गणेश देशकर। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। देशेर कथा महान क्रांतिकारी विचारक एवं लेखक सखाराम गणेश देशकर द्वारा लिखित क्रांतिकारी बांग्ला पुस्तक है। कौन से भाषा में है? तो ये बांग्ला। इस पुस्तक की रचना स्वाधीनता की चेतना के जागरण एवं विकास के लिए की गई। यह पुस्तक का हिंदी अनुवाद विष्णु पराड़कर द्वारा किया गया। नेक्स्ट हम लोग भूगोल के क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा देश भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से सीमा रहित सबसे बड़ा देश है? तो यह है जापान। जापान का दिया हुआ है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, सर्वाधिक उत्तरी दक्षिणी अक्षांशीय लंबाई वाली सीमा वाला देश है तो यह है चिली। सर्वाधिक उत्तरी दक्षिणी अक्षांशीय एक से अधिक, सॉरी, सर्वाधिक उत्तरी दक्षिण अक्षांशीय लंबाई वाली सीमा वाली देश चिली है। इसकी उत्तरी दक्षिणी सीमा की लंबाई 4620 किलोमीटर है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं निम्नलिखित में से किस देश में सबसे अधिक संख्या में द्वीप है? तो ये किसका होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, इंडोनेशिया में।
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व का सबसे अधिक केसर उत्पादन करने वाला देश है? तो यह है ईरान। ईरान विश्व का सर्वाधिक केसर उत्पादन करने वाला देश है। यहाँ संपूर्ण विश्व का नब्बे प्रतिशत केसर उत्पादित होता है। केसर एक सुगंध देने वाला पौधा है। इसके पुष्प के वर्तिकाग्र को केसर, कुमकुम, जफरान अथवा सैफरन कहते हैं। यह झर झरेसी कुल की कोकस सेटाइकस नामक वनस्पति है, जिनका मूल स्थान दक्षिणी यूरोप है। भारत में इसका उत्पादन जम्मू के किश्तवाड़ और कश्मीर के पामपुर के सीमित क्षेत्रों में होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व का सबसे अधिक यूरेनियम उत्पादन करने वाला देश है? तो ये कौन सा है? तो ये कजाकिस्तान इसका आंसर होगा। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। विश्व में सबसे अधिक यूरेनियम उत्पादन करने वाला देश कजाकिस्तान है। कजाकिस्तान ने 2005 से 2015 तक यूरेनियम उत्पादन में उनचालीस प्रतिशत की वृद्धि की है। पूरी दुनिया का सत्तर फ़ीसदी यूरेनियम का उत्पादन तीन देशों कजाकिस्तान, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया में होता है। वर्ष 2017 में अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी द्वारा कजाकिस्तान में ऑस्कोमैन शहर ऑस्कोमैन शहर के यूरेनियम बैंक में स्थापित किया गया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कन्याकुमारी से सटी पहाड़ियाँ है तो यह है कार्डमम पहाड़ियाँ। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से गंगा नदी घाटी का भाग कौन सा उपनदी है? तो इसका आंसर होगा उत्तरी कोयल। उत्तरी कोयल नदी रांची के पठार से निकलती है। यह झारखंड के उत्तर पश्चिम में दाऊद नगर में सोन नदी से मिलती है। अंत में गंगा नदी के समाहित हो जाती है। उत्तरी कोयल जलाशय झारखंड राज्य में पलामू और गढ़वा जिलों के जनजातीय इलाकों में स्थित है। उत्तरी कोयल नदी अपनी सहायक नदियों के साथ बेतला राष्ट्रीय उद्यान के पश्चिमी भाग से होकर बहती है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं निम्नलिखित में से किस पहाड़ी पर चाय बागान नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, यानी कि गिरनार की पहाड़ी पे। गिरनार की पहाड़ी पर चाय बागान स्थित नहीं है, जबकि कानन देव नीलगिरी दार्जिलिंग की चाय बागान स्थित है। कूच बिहार चाय बागान दार्जिलिंग पहाड़ियों पर पश्चिम बंगाल में स्थित है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, भारत में किस राज्य का सर्वाधिक क्षेत्र घने पतझड़ वाले जंगल से घिरा है? तो ये होगा मध्य प्रदेश। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में प्रवाल भित्ति नहीं पाई जाती है? तो कैम्बे की खाड़ी में। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस धार्मिक समूह में सर्वाधिक साक्षरता दर प्रतिशत दर्ज की गई है? तो ये इसका आंसर होगा जैन।
2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता दर प्रतिशत जैन समुदाय की है, जो छियासी दशमलव तिहत्तर प्रतिशत है, जबकि सबसे कम साक्षरता दर प्रतिशत बयालीस दशमलव बहत्तर प्रतिशत मुस्लिम समुदाय की है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं निम्नलिखित में से जनजाति और राज्य की कौन सी जोड़ी सही नहीं है। तो ये हम लोग देखेंगे, भील गुजरात में सही है, गद्दी हिमाचल प्रदेश में सही है, कोटा तमिलनाडु ये भी सही है, टोडा केरल ये गलत है, ये गलत इसका आंसर है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं राज्य व्यवस्था के क्वेश्चन। आम आदमी पार्टी है तो ये है राज्य पार्टी है। आम आदमी पार्टी एक राज्य स्तरीय पार्टी है। इसके नेता अरविंद केजरीवाल हैं। इसका गठन 26 नवंबर 2012 को हुआ था। पार्टी का चुनाव चिन्ह झाड़ू है। आम आदमी आम आदमी पार्टी ने 2015 में दक्षिण सॉरी दिल्ली विधानसभा चुनाव में 70 सीटों में से सड़सठ सीटों पर जीत दर्ज कर सरकार बनाई। राज्य स्तरीय दल की मान्यता के लिए पार्टी को निम्न अर्हताएँ पूर्ण करनी होती है। पहला है, उस दल के, उस दल ने राज्य की विधानसभा के आम चुनाव में उस राज्य से हुए कुल वैध मतों का छः प्रतिशत प्राप्त किया हो तथा इसके अतिरिक्त उसने संबंधित राज्य में दो स्थान प्राप्त किए हो। दूसरा है, यदि दल में, यदि दल ने राज्य की लोकसभा के लिए हुए आम चुनाव में उस राज्य से कुछ राज्य से हुए कुल वैध मतों का छः प्रतिशत प्राप्त किया हो तथा पार्टी ने राज्य में लोकसभा की कम से कम एक सीट जीती हो। अब हम लोग तीसरे देखते हैं, यदि उस दल ने राज्य की विधानसभा के कुल स्थानों का तीन प्रतिशत तीन सीटें इनमें से ज़्यादा भी ज़्यादा हो प्राप्त कर लिए हो। नेक्स्ट देखते हैं, यदि प्रत्येक 25 सीटों में से उस दल ने लोकसभा की कम से कम एक सीटें जीती हो। पांचवा है, यदि पार्टी ने राज्य में लोकसभा के लिए हुए आम चुनाव में अथवा विधानसभा चुनाव के कुल वैध मतों का आठ प्रतिशत प्राप्त किया हो। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित संविधान उपचारों में से किसे पोस्टमार्टम भी कहा जाता है? तो इसे अधिकार परीक्षा को कहा जाता है। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। भारतीय संविधान के संवैधानिक उपचारों में अधिकार परीक्षा को पोस्टमार्टम भी कहा जाता है। अधिकार परीक्षा का शाब्दिक अर्थ है किसी प्राधिकृत व वारंट के द्वारा इस रिट को न्यायालय में किसी व्यक्ति द्वारा सार्वजनिक कार्य कार्यालय में दायर अपने दावे की जाँच के लिए जारी किया जाता है। अतः यह किसी व्यक्ति द्वारा लोक कार्यालय के अवैध अनाधिकार को ग्रहण करने से रोकती है। इस रिट को पूरक सार्वजनिक कार्यालयों के मामले में तब जारी किया जा सकता है जब कार्यालय का निर्माण संवैधानिक हो तो इसे मंत्री स्तरीय कार्यालय या निजी कार्यालय के लिए जारी नहीं किया जा सकता है।
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं निम्नलिखित भारतीय सब राज्यों में किसकी राज्य विधानसभा में सदस्यों की संख्या अधिक है? तो यह हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। भारतीय संविधान के भाग छः में अनुच्छेद 170 में राज्यों के लिए विधानसभा के गठन का प्रावधान किया गया है। विधानसभा के प्रतिनिधियों को प्रत्यक्ष मतदान से वयस्क मताधिकार के द्वारा निर्वाचित किया जा, जाता है। इसके अधिक अधिकतम संख्या 500 और न्यूनतम संख्या 60 तय की गई है। विधानसभा की सीटें राज्यों की जनसंख्या के आधार पर आवंटित की जाती है। हालाँकि अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम व गोवा के मामले में यह संख्या 30 निर्धारित की गई है, जबकि मिजोरम, नागालैंड के मामले में क्रमशः 40 व छियालीस निर्धारित की गई है। आप देखते हैं अरुणाचल प्रदेश में 60 सदस्य, हिमाचल प्रदेश में अड़सठ सदस्य, मणिपुर में 60 सदस्य, मेघालय में 60 सदस्य। वहीं बिहार में राज्य विधानसभा की कुल दो सौ तैंतालीस और राज्य विधान परिषद के पचहत्तर सीटें हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं भारत के वरीयता क्रम निम्नलिखित में से कौन पहले आता है? तो इसको हम लोग देखते हैं, इसका एक्सप्लेनेशन से समझ में आएगा। वरीयता क्रम में शीर्ष स्थान पर राष्ट्रपति है। भारतीय राज्य व्यवस्था में विभिन्न पदाधिकारियों का वरीयता क्रम इस प्रकार है: राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राज्यों का राज्यपाल अपने राज्यों में, फिर भूतपूर्व राष्ट्रपति, फिर उसके बाद उप प्रधानमंत्री, भारत का मुख्य न्यायाधीश तथा लोकसभा अध्यक्ष, कैबिनेट कैब, केंद्रीय कैबिनेट मंत्री, राज्य के मुख्यमंत्री अपने अपने राज्यों में, योजना आयोग का उपाध्यक्ष, पूर्व प्रधानमंत्री तथा संसद के विपक्ष का नेता। सातवें में है भारत रत्न सम्मान के धारक, फिर आठवें राजदूत, नौवें उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सरकार की संसदीय व्यवस्था के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति सही है? तो इसका आंसर हो जाएगा यानी कि कोई नहीं या इनमें से अधिक। इसका एक्सप्लेनेशन पढ़ते हैं। लोकतंत्रीय शासन व्यवस्था में कई रूप होते हैं, जिनमें प्रमुख है संसदीय शासन व्यवस्था और अध्यक्षीय शासन व्यवस्था। भारतीय संविधान के अनुसार देश में संसदीय शासन प्रणाली को अपनाया गया है, जिसमें जनता द्वारा चुने हुए प्रतिनिधि ही शासन व्यवस्था का संचालन करते हैं। संसदीय शासन प्रणाली को मंत्रिमंडलीय शासन प्रणाली भी कहा जाता है। इस प्रणाली का संसद विधि निर्माण की सर्वोच्च संस्था होती है एवं कार्यपालिका अपने समस्त कृत्यों के लिए संसद के प्रति जवाबदेही होती है।
संसदीय शासन प्रणाली में कार्यपालिका का अस्तित्व विधायिका उसके विश्वास प्राप्ति तक रहता है। भारत की राजनीतिक व्यवस्था में संपूर्ण सत्ता केंद्र व राज्यों के मध्य संवैधानिक रूप होती है। भारतीय प्रशासनिक राजनीतिक व्यवस्था विशुद्ध रूप से लोकतांत्रिक गणतंत्र है। वहीं अध्यक्षीय शासन व्यवस्था को राष्ट्रपति शासन प्रणाली के नाम से जाना जाता है, जहाँ कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है। राष्ट्रपति शासन प्रणाली का सर्वोत्तम उदाहरण अमेरिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित में से किसका निर्माण पंचायती राज व्यवस्था के तहत हुआ था? तो ये ग्राम पंचायत। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। पंचायती राज लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की व्यवस्था है। इस, इसका उद्देश्य जन भागीदारी को बढ़ाकर विकास को निचले स्तर तक लेकर जाना है। संविधान के भाग नौ के अंतर्गत अनुच्छेद 243 क से 243 नौ तक पंचायती राज का प्रावधान है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बिरानवे द्वारा संविधान के भाग नौ से नौ में सोलह नए अनुच्छेद तथा अनुसूचियों में ग्यारह अनुसूची जोड़ी गई, जिसके तहत उनतीस विषयों का उल्लेख किया गया, जिन पर पंचायत को विधि बनाने की शक्ति प्रदान की गई। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 40 में राज्य को पंचायती गठन का निर्देश देता है। बलवंत राय मेहता समिति ने ग्रामीण क्षेत्रों के त्रिस्तरीय पंचायत प्रणाली के गठन का सुझाव दिया था। ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत, ब्लॉक स्तर पर तथा जिला स्तर पर। बलवंत राय बलवंत राय मेहता को पंचायती राज व्यवस्था का शिल्पकार भी कहा जाता है। पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को नागौर के राजस्थान में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन भूमि रिकॉर्ड अधिकारी है? तो यह पटवारी। पटवारी प्रणाली की शुरुआत सर्वप्रथम शेर शाह सूरी के शासनकाल के दौरान हुई और बाद में अकबर ने इस प्रणाली को बढ़ावा दिया। वर्तमान में पटवारी राजस्व विभाग के ग्राम स्तर का अधिकारी होता है। पटवारी ग्रामीण क्षेत्रों में सरकार का प्रशासनिक पद होता है, जो अपने क्षेत्र के भूमि संबंधी विवाद का निपटारा करता है। साथ ही भूमि का सीमांकन आदि जैसे कार्य करता है। पटवारी किसानों का प्रथम प्रशासनिक प्रतिनिधि है, जो किसानों की समस्या को शासन व प्रशासन तक तथा शासन को योजनाओं को जनता तक पहुंचाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित विशेषताओं में से केंद्रीय शासन व्यवस्था के लिए कौन सा सही नहीं है? ध्यान रखेंगे। तो इसका आंसर होगा सी, यानी कि बड़े देशों के लिए आदर्श। यानी ये त्वरित निर्णय होना चाहिए, लचीलापन होना चाहिए, कानून की एकरूपता होना चाहिए। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं।
केंद्रीय शासन व्यवस्था अथवा एकात्मक शासन व्यवस्था बड़े देशों के लिए आदर्श नहीं है। एकात्मक सरकार के अंतर्गत शासन की सारी शक्तियाँ केंद्रीय सरकार के पास केंद्रित रहती है। सारे देश में एक कार्यपालिका, एक विधायिका एक न्यायपालिका ही होती है। यद्यपि उनको केंद्रीय सरकार द्वारा कोई महत्वपूर्ण शक्ति नहीं दी जाती है तो यदि कोई शक्ति भी दी जाती है तो वह केंद्र सरकार के नियंत्रण में ही कार्य करती है। उन्हें उन शक्तियों का स्वतंत्र रूप से प्रयोग करने की छूट नहीं होती है। इन सरकारों सरकारों की शक्तियों का स्रोत संविधान की जगह केंद्रीय सरकार की होती है। प्रांतीय या प्रादेशिक सरकारें केंद्रीय सरकार के प्रतिनिधि बनकर ही काम करती है और देश के शासन संचालन में सहयोग देती है। एकात्मक सरकार अपने को प्रांतीय व प्रादेशिक सरकारों पर कम से कम निर्भर बनाने की कोशिश करती है, ताकि उनकी अखंडता को कोई खतरा उत्पन्न न हो। ब्रिटेन में इस प्रकार की ही सरकार है। फ्रांस व चीन में ही ऐसी सरकारें हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं समु, समुदाय विकास कार्यक्रम का क्या उद्देश्य है? तो इसका उद्देश्य है सभी हो सकता है। इसका एक्सप्लेनेशन से अच्छे से पता होगा। नेक्स्ट देखते इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम का प्रारंभ प्रायोगिक स्तर पर 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को हुआ था। पहली पंचवर्षीय योजना में से 248 ब्लॉक में लागू किया गया था। उसके बाद उन्नीस में संपूर्ण देश में लागू कर दिया गया। सामुदायिक विकास कार्यक्रम का उद्देश्य संपूर्ण समुदाय के चतुर्दशीय विकास की ऐसी रणनीति विकसित करना है, जिनके जन सहयोग के द्वारा समुदाय के जीवन स्तर को ऊँचा उठाने का प्रयास किया जाता था। भारत सरकार के सामुदायिक विकास मंत्रालय द्वारा इस योजना के आठ उद्देश्यों को स्पष्ट किया गया है। तो पहला उद्देश्य देखते हैं, ग्रामीण जनता के मानसिक दृष्टिकोण में परिवर्तन लाना। दूसरा, गाँव में उत्तरदायी एवं कुशल नेतृत्व का विकास करना। तीसरा, संपूर्ण ग्रामीण जनता को आत्मनिर्भर व प्रगतिशील बनाना। चौथा, ग्रामीण जनता के आर्थिक स्तर को ऊँचा उठाना, जिसके लिए कृषि के आधुनिकीकरण व ग्रामीण उद्योगों की विकसित करना। पांचवा, ग्रामीण जन जीवन को ऊँचा उठाना। छठा, व्यक्तित्व का विकास। सातवां, शैक्षणिक सुविधाओं का विस्तार करना। आठवां, ग्रामीण समुदाय के स्वास्थ्य व हितों की रक्षा करना। उत्तर में एक से अधिक विकल्प शामिल है, अतः ई सही होगा। आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.